हेलो दोस्तों, नमस्कार। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करते हैं अच्छे होंगे आप लोग। चलिए दोस्तों, देखिए हम लोगों ने अभी तक जो प्रैक्टिस सेट कर रहे थे, सॉरी जो प्रीवियस ईयर के पेपर कर रहे थे, उसमें हम लोग अभी तक <clears throat> GS और इंग्लिश कर ही रहे थे, साथ में रीजनिंग कर रहे थे। मैं आपसे कमेंट में पूछता रहा, आप लोगों ने मुझे बताया तक नहीं कि करना है ये कि नहीं मैथ। लेकिन चलो देखते हैं, ये 12 जुलाई, ठीक है, ये 2022 का पेपर है, उसकी मैथ है। अगर सोचिए ये 2022 में आया हुआ पेपर है, उसकी मैथ इस तरीके की पूछी जा सकती है, ठीक है, तब क्वालिफाइंग नेचर नहीं था। अब सोचिए अगर क्वालिफाइंग नेचर हो जाएगा तो आपकी मैथ के लेवल का कहाँ पहुँचेगा और कैसे पहुँच, क्या हालत होगी उसकी, ठीक है, तो अब आप अंदाज़ा लगा सकते हैं। चलिए <clears throat> तो क्लास स्टार्ट करते हैं। देखिए पहला क्वेश्चन क्या लिखा हुआ है कि एल्कोहल और जल के 80 लीटर मिश्रण में 60% एल्कोहल है। तो सबसे पहले तो एक सेकंड रुकिए, यहाँ से इसको हटाइए, ठीक। अब अगर 80% का मिस, अस्सी परसेंट, अस्सी लीटर मिश्रण है जिसमें 60% एल्कोहल है, तो एल्कोहल निकालिए कितनी होगी, जीरो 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 कट गया तो कितना हो जाएगा 48, यानी कि एल्कोहल की मात्रा कितनी होगी 48 होगी। तो अब तो इसमें वाटर की मात्रा कितनी हो जाएगी, तो 80 माइनस का 48 बराबर 32, ठीक, इतना, यानी कि जो मिश्रण है उसमें 48 एल्कोहल है और 32 पानी है, ठीक। इस मिश्रण में एक्स लीटर जल मिलाया जाता है तो नए बने मिश्रण में, ठीक है, नए बने मिश्रण में एल्कोहल का प्रतिशत 40 हो जाता है। अब यही वाला जो एल्कोहल है यही नए मिश्रण में, ये क्योंकि ये तो चेंज हो नहीं रहा, चेंज क्या हो रहा है पानी, तो इसमें मान लिया ये 32 था, इसमें हमने एक्स पानी मिला दिया, लेकिन एल्कोहल क्या बदला गया, एल्कोहल तो बदला नहीं गया। तो ये जो जब बदला ही नहीं गया है, ठीक है, जब एल्कोहल नहीं बदला गया तो कितना हो जाता है 40%, यानी कि यही 40% बराबर कितना है 48 के, ठीक है। ठीक, तो अब इसको हम 100% बना देते हैं, ठीक, इधर इसको 40 से डिवाइड कीजिए और 100% बनाने के लिए 100 से मल्टीप्लाई, ये और ये 12 टाइम चला जाएगा तो 12 दामन 120, यानी कि 120 लीटर जो है टोटल ये क्या बन जाएगा, 120 लीटर यहाँ पे क्या बन जाएगा, नया मिश्रण बन जाएगा। तो ये क्या बन गया, नया मिश्रण, ठीक है, ये नया मिश्रण कितना बन गया 120। अब उसने क्या कहा था कि अगर 120 जो है <clears throat> क्या है 120, उसमें एल्कोहल को तो आप निकाल ही दीजिए क्योंकि मिश्रण में अल्कोहल तो हो गई होगा, तो 10 में से 8 गया 2 बचेगा और 11 में से 4 गया 7। अब ये आपको कितना बचा है, 72 लीटर इसमें टोटल पानी है, कितना है 72 लीटर टोटल पानी है, ठीक।
लेकिन हमारे पास पहले का पानी कितना था, एक्स, मतलब बत्तीस, उसमें एक्स और जोड़ दिया था, तो मिलके कितना बना देते हैं, बहत्तर। तो ये बत्तीस जो है इधर चला जाएगा तो ये माइनस हो जाएगा, इसमें से बत्तीस को आप निकाल दीजिए, कितना बचेगा, चालीस। तो ये चालीस लीटर का जो पानी है जो नया मिलाया जाता है, तो आपका आंसर क्या हो जाएगा, ये चालीस हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, देखिए <coughs> समझना बहुत ज़रूरी है। चलिए फिर लिखा है पाँच बटे बारह गुणे सात बटे बारह डिवाइड बाई एक बटे पचहत्तर डिवाइड बाई एक बटे पाँच बारह, पाँच बटे बारह, सॉरी दोस्तों। और फिर ऐसे ही क्या लिखा है, छत्तीस बटे पच्चीस, ऐसे आगे आगे। तो देखो इसको कुछ नहीं करना, इसको जब हम पलट देंगे तो पहले ब्रैकेट वाले को सॉल्व कर लेते हैं। कितना लिखा है, एक बटे पचहत्तर डिवाइड बाई पाँच बटे बारह, और ये कितना लिखा है, गुणे छत्तीस बटे पच्चीस। ठीक, तो ये लिखा है। सबसे पहली बात दोस्तों, यहाँ पे ये मिसप्रिंट है, ये यहाँ पे प्लस है, तो यहाँ भी क्या होगा, प्लस होगा, तो ये कितना हो जाएगा, एक बटे पचहत्तर। ठीक है, ये एक बटे पचहत्तर रहेगा और ये प्लस का जो है बदल जाएगा पाँच बटे बारह और गुणे छत्तीस बटे पच्चीस, तो बारह तीन छत्तीस पचम पच्चीस, कितना बचेगा, एक बटे पचहत्तर प्लस तीन बटे पाँच, ये हमको मिल जाता है। ठीक है, अब अगर इसका एलसीएम लेके हम सॉल्व कर लें तो यहाँ पे ये पचहत्तर तो एलसीएम हो जाएगा, तो ये एक आ जाएगा और पंद्रह तीन पैंतालीस आ जाएगा, तो कितना आ जाएगा, छियालीस बटे पचहत्तर। ठीक, यानी कि इस पूरे ब्रैकेट को हमने सॉल्व कर लिया तो कितना मिल गया, छियालीस बटे पचहत्तर। ठीक है, छियालीस बटे पचहत्तर। तो चलिए इसको सबको हटाते हैं और ब्रैकेट की जगह पे सिर्फ छियालीस बटे पचहत्तर लिख लेंगे। चलिए, तो कितना लिखा है, ये पाँच बटे बारह है, ये गुणे सात बटे बारह है, फिर डिवाइड बाई ब्रैकेट की जगह इकतालीस बटे छियालीस बटे पचहत्तर था, छियालीस बटे पचहत्तर, ठीक, प्लस चार बटे पाँच और गुणे पचहत्तर बटे सोलह। अब देखिए जो जो चीज़ें कट रही हैं उनको काट दीजिए, ये पाँच से पचहत्तर पच्चीस टाइम्स चला जाएगा, ये चार से चार बार। ठीक, चलिए तो यहाँ पे सात पचे पैंतीस और बारह बरहिया में एक सौ चवालीस हो जाएगा, माइनस का छियालीस बटे पचहत्तर, सॉरी डिवाइड बाई छियालीस बटे पचहत्तर है, डिवाइड था, डिवाइड बाई छियालीस बटे पचहत्तर, और इधर कितना बचता है ये प्लस का, तो पच्चीस बटे चार बच रहा है। ठीक, अब देखिए ये पैंतीस बटे एक सौ चवालीस ऐसे लिख लीजिए और ये गुणे में पचहत्तर बटे छियालीस हो जाएगा। मैंने एक गलती कर दी है, उस गलती का हर्जाना हम लोगों को बाद में भुगतना पड़ेगा, तो इससे अच्छा अभी उसको सही कर लेते हैं। गलती ये थी कि बॉडमस में पहले डिवाइड किया जाता है, ना कि पहले मल्टीप्लाई। तो पाँच बटे बारह आप इसको ऐसे लिखा रहने दीजिए, गुणे सात बटे बारह भी लिखा रहने दीजिए। <coughs> ठीक, तो ये पाँच बटे बारह गुणे सात बटे बारह, ठीक, प्लस पच्चीस बटे चार। अब यहाँ से जब हम इसको सॉल्व करके लेके आएंगे, हम्म, पचहत्तर बटे छियालीस हो ही गया है, ठीक है। चलिए तो इसको अब यहाँ से सॉल्व करते हैं तो कितना मिल जाएगा, ये मिल जाएगा आठ सौ पचहत्तर बटे बाईस जीरो आठ प्लस ये पंद्रह बटे चार, ठीक है। इस पूरे को हमने सॉल्व कर लिया तो यहाँ से हमको ये मिल गया और ये, ठीक। अब इसको यहाँ से हटाइए और उसके बाद फिर ये आंसर में क्या मिल जाएगा, ये आपका एलसीएम हो जाएगा बाईस जीरो आठ एलसीएम हो जाएगा, ये आठ सौ पचहत्तर यहीं पे रहेगा और ये इधर बयासी सौ अस्सी आ जाएगा, ठीक। जब इसको जोड़ेंगे तो इक्यानवे पचपन बटे बाईस जीरो आठ। इतना लंबा सवाल था, कैलकुलेटिव था, तीसरा वाला आपका ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। चलिए यहाँ से इसको भी ख़त्म कीजिए, अगला सवाल लगाने में फ़ायदा रहेगा। चलिए फिर देखिए क्या लिखा है, बॉबी और बिली, क्या लिखा है, बॉबी और बिली एक काम को क्रमशः अट्ठाईस दिन और बीस दिन में पूरा कर सकते हैं। पाँच दिनों तक वे एक साथ काम करते हैं, जिसके बाद बिली काम छोड़ देता है, ठीक है। बॉबी ने अकेले काम कितने दिन में किया, ठीक। <clears throat> देखिए ये अट्ठाईस दिन में करता है और एक करता है बीस दिन में, ठीक है। अब दोनों का टोटल जो एलसीएम आ जाएगा कितना आ जाएगा, इसकी कार्य क्षमता कितनी आ जाएगी, तो कार्य क्षमता इसकी आ जाएगी एक सौ चालीस, अट्ठाईस पंचे एक सौ चालीस और बीस सत्ते एक सौ चालीस, तो यहाँ पे कितना आ जाएगा एक सौ चालीस, ठीक। तो अट्ठाईस पंचे एक सौ चालीस और बीस सत्ते एक सौ चालीस, तो कितना होता है सात और पाँच, इन दोनों को जोड़ लीजिए कितना बन जाएगा बारह। और इन दोनों ने काम कितने दिन तक किया था, तो मल्टीप्लाई पाँच, कितने दिन तक किया था साठ दिन तक, ठीक। कितने दिन तक काम किया था साठ दिन तक, तो साठ दिन इसमें से घटा देंगे, बचेगा अस्सी दिन। और उसने कितने शेष काम बॉबी ने, बॉबी कौन है पहले वाला, तो पाँच, तो इसको इससे डिवाइड कर दीजिए पाँच सोलह, कितना आंसर आ गया आपका सोलह। चौथा आंसर आपका बिल्कुल सही हो जाएगा, ठीक है। जिसको नहीं समझ में आया एक बार मैं फिर से बता देता हूँ। देखिए यहाँ पे दोनों के काम करने का ये दिन दे रखे हैं, यहाँ से हमने एलसीएम ले लिया, कितना इनका एलसीएम हो जाएगा 140। इससे इसका क्या हो जाएगा, एलसीएम से इसको इससे 28 से 140 को डिवाइड करेंगे तो 5 टाइम जाएगा और 20 से 140 को डिवाइड करेंगे तो 7 टाइम जाएगा। ये दोनों लोगों की कार्य क्षमता है, इतने इतने कार्य क्षमता से वो लोग काम कर रहे हैं। और फिर क्या होता है, उसने कहा ये दोनों 5 दिन काम करते हैं, तो 7 और 5 कितना होता है 12, और दोनों अगर 5 दिन काम करेंगे तो टोटल काम कितना बन जाएगा 60, ठीक। और टोटल काम हमारे पास था 140, जिसमें से 60 काम हो चुका है, बचा कितना है 80। 80 कौन करेगा, ये 5 वाला करेगा, तो 5 की कार्य क्षमता से, तो ये लिए 16 दिन में वो काम ख़त्म कर देगा। <clears throat> चलिए फिर देखिए यहाँ पे क्या लिखा है, नीचे दी गई अर्हता परीक्षा में तीन अलग अलग विषयों में अलग अलग छात्राओं द्वारा प्राप्त रैंक को दर्शाती है। लिखा है इतने इतने सब कुछ, ठीक है। भौतिक, फिजिक्स और गणित में ए द्वारा प्राप्त रैंकों के बीच धनात्मक अंतर ज्ञात कीजिए।
ए द्वारा भौतिक में देखिए कितने मिले हैं, ए ये है, भौतिक कौन सा है ये, तो कितने मिले हैं उसको 22। फिर और गणित में, तो ए के द्वारा गणित में कितने मिले हैं 12, तो ये लीजिए भाई हमने वो भी लिख लिया, ठीक। <clears throat> और फिर उसने क्या कहा था, ए द्वारा प्राप्त रैंकों के बीच धनात्मक अंतर क्या होगा, दोनों का अंतर कर दीजिए, कितना अंतर आ जाएगा 10। ये लीजिए भाई आपका 10 आंसर आ गया। क्या इतना बड़ा सवाल दिया लेकिन उसका आंसर इतना छोटा सा आ गया, ठीक। चलिए फिर लिखा हुआ है <clears throat> दो संख्याओं, दो संख्याएं इस प्रकार हैं कि पहली संख्या दूसरी संख्या की 4 गुनी है, ठीक है, तो कोई दिक्कत नहीं, ये दोनों का औसत। तो देखो पहली संख्या फर्स्ट नंबर कितना हो गया, एक्स हो गया, और सेकंड नंबर कितना हो जाएगा, उसने क्या कहा था 4 गुनी है पहली संख्या की, तो पहली संख्या थी एक्स, दूसरी संख्या क्या हो गई 4x, ठीक। ऐसे लिख लेते हैं इसको, पहली संख्या और दूसरी संख्या, ठीक। पहली संख्या है x तो दूसरी संख्या है चार एक्स, क्योंकि उसने क्या था पहली संख्या दूसरी संख्या की 4 गुनी है, ठीक। इनका औसत, औसत निकालने के लिए क्या होता है, संख्याओं का जोड़ बटे कुल संख्या कितनी है, 1 और 2, दो संख्याएं हैं ना, इनका औसत कितना दे रखा है 65, तो ये यहाँ चला जाएगा, गुणा हो जाएगा, तो x plus चार एक्स बराबर कितना हो जाएगा पैंसठ दूना एक सौ तीस, चार और एक मिलके कितना बना देंगे, ये 5 बना देंगे, तो ये हो जाएगा पाँच एक्स बराबर एक सौ तीस, तो x बराबर कितना आ जाएगा एक सौ तीस बटे में पाँच, तो छब्बीस पंचे एक सौ तीस होता है, ठीक। तो ये 26 आंसर आ जाएगा आपका, ठीक। दोस्तों देखिए मैं आपको बताऊं, अब आप जैसे जब पहाड़े याद करते हैं तो देखिए मैं आपको बता दूं, पहाड़े याद कीजिए तो कोशिश ये कीजिए कि ज़्यादा से ज़्यादा उसको हिंदी में कीजिए, जल्दी याद होंगे, कैलकुलेशन अच्छी होगी आपकी। अगर आप इंग्लिश में याद करते हैं तो ऐसा नहीं कि आपको याद नहीं होगा, लेकिन उसमें थोड़ा सा टाइम लगता है। <clears throat> चलिए 900 मीटर लंबी एक ट्रेन 1200 मीटर लंबे प्लेटफॉर्म को 70 सेकंड में पार कर जाती है, तो ट्रेन की चाल, जब देखो ट्रेन जो है क्या करेगी, कुल दूरी कितनी हो जाएगी उसकी, कुल लम-, कुल दूरी उसकी कितनी हो जाएगी, कुल लंबाई कितनी हो जाएगी, तो जितना लंबा प्लेटफॉर्म, जितना लंबा प्लेटफॉर्म और प्लस जितनी लंबी ट्रेन, दोनों को जोड़ दीजिए, और कितने समय से जा रही है 70 सेकंड से, बस निकल आएगा। बारह नौ कितना होता है इक्कीस, इक्कीस सौ हो जाएगा बटे में 70, और उसकी चाल ज्ञात करनी थी किसमें, किलोमीटर पर आवर में, तो ऊपर को अठारह बटे पाँच से इसका मल्टीप्लाई, जीरो से जीरो चला गया, सात इक्कम सात तीन जीरो, पाँच इक्कम पाँच इक्का तेईस, अठारह छंगा एक सौ आठ किलोमीटर पर आवर। ये लीजिए भाई, अगर ये सवाल भी किसी दोस्त को समझ में नहीं आया है तो आप लोग मुझे कमेंट करके बताइएगा कि सर ये वाला सवाल मुझे समझ में नहीं आया, फिर मैं उसको बताऊंगा कि आपको क्या करना चाहिए।
ठीक, चलिए अगर ये सवाल भी समझ में नहीं आता है तो दोस्त फिर आपको एसएससी की तैयारी नहीं करनी चाहिए। अभी आपको क्या है, अभी आपको पहले प्रैक्टिस करनी चाहिए। किस चीज़ की प्रैक्टिस? तो पहले दोस्त आपको मैथ की प्रैक्टिस करनी चाहिए खूब दबा के। चलिए, पहले ट्रेन दो घंटों में 35 किलोमीटर की चाल से चलती है। अगर वो 35 किलोमीटर की चाल से दो घंटे चलेगी तो वो कितना चल जाएगी, 140 किलोमीटर चल जाएगी, वो चल जाएगी दोस्त। और अगले चार घंटों में 50 किलोमीटर, तो 50 किलोमीटर के हिसाब से वो चार घंटे में कितना चल जाएगी, 200 किलोमीटर चल जाएगी, चल जाएगी। पूरी यात्रा के दौरान ट्रेन की औसत गति ज्ञात कीजिए। <clears throat> ठीक है, तो देखो सबसे पहली बात तो पैंतीस दूना यार मैंने 140 लिखा है, वाह भाई वाह, पैंतीस दूना सत्तर होता है। ठीक है, तो पैंतीस दूना सत्तर हो जाएगा और पचास चक्कू दो सौ हो जाएगा। तो वो टोटल दूरी कितनी चल रही है, तो 270, ये टोटल, ठीक, कितनी चल रही है, 270 किलोमीटर की। ठीक, तो 270 किलोमीटर की डिस्टेंस चलती है वो कितने समय में, दो घंटे प्लस चार घंटे। ठीक है, तो कितना हो जाएगा, छः घंटे। छः घंटे से जब इसको डिवाइड कर दीजिए आपका सीधे सीधे आंसर आ जाएगा छः चौक चौबीस, बचेगा तीन, छः पंजे तीस, तो कितना आ गया पैंतालीस किलोमीटर प्रति घंटा। देखिए कितना सरल सवाल है। ठीक, चलिए, रचित बारह सौ की राशि का निवेश वार्षिक साधारण ब्याज की दर, ब्याज की एक निश्चित दर पर दो वर्ष की अवधि के लिए करता है। प्रसाद बारह सौ की राशि का निवेश रचित के समान वार्षिक ब्याज दर पर दो वर्ष के लिए निवेश करता है, लेकिन प्रसाद के ब्याज की गणना वार्षिक चक्रवृद्धि ब्याज पर आधारित है। यदि दो वर्ष की अवधि में अंत में प्रसाद को ब्याज के रूप में इतने रुपए मिले हैं, ठीक है, तो उसने क्या कहा है, क्या कहा उसने, दो वर्ष के अंत में प्रसाद को ब्याज के रूप में, अच्छा इतना रुपए मिलते हैं तो वार्षिक ब्याज की दर ज्ञात करनी है हमको। चलिए तो कोई दिक्कत नहीं। देखिए इसका रचित का जो ब्याज मिला होगा, जो रचित को ब्याज मिला है और इधर जो है प्रसाद को ब्याज मिला है, दोनों का अंतर कितना दे रखा है हमको, दोनों का अंतर दे रखा है एक सौ बहत्तर रुपये अस्सी पैसे। ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। हमको क्या पता है कि जो अंतर है दोनों का कितना है, एक सौ बहत्तर रुपये अस्सी पैसे। ठीक, फिर अब ये भी हमको पता है कि समय कितना है, दो साल दोनों के लिए है। ठीक है, जो उनकी दर है, ठीक, ब्याज की एक निश्चित दर पर, इधर भी ब्याज दर पर उस समान वार्षिक ब्याज दर पर, ठीक है, और रुपए भी दोनों के समान है, तो क्या हो जाएगा, <clears throat> फार्मूला क्या होता है, पी फिर यहाँ पे आर अपॉन हंड्रेड की पावर टू इक्वल टू एक सौ बहत्तर दशमलव अस्सी। ये फार्मूला मैंने क्यों लिखा, ये फार्मूला होता है साधा वो चक्रवृद्धि ब्याज माइनस साधारण ब्याज का ये फार्मूला होता है, ठीक है। जब कुछ ना करिए आप चक्रवृद्धि ब्याज का फार्मूला लिखिए माइनस साधारण ब्याज का फार्मूला लिखिए, दोनों में आपस में कॉमन होके कट जाएगा वो, ठीक है। तो यहाँ पे पी कितना है, बारह सौ है दोस्तों, बारह हज़ार। आर हमको पता नहीं है तो आर को ऐसे ही रखिए और स्क्वायर, ठीक है। <clears throat> अब इधर कितना हो जाएगा, ये एक सौ बहत्तर रुपये अस्सी पैसे, ठीक। ये अब देखिए ये बारह सौ इधर चला जाएगा तो ये कितना बचेगा, आर अपॉन हंड्रेड की पावर दो is equal to एक सौ बहत्तर दशमलव दशमलव अस्सी, ठीक, और बटे में ये बारह हज़ार नीचे आ जाएगा, ठीक। अब आपने एक चीज़ एक चीज़ और भी देखी है कि अगर हम लोग <clears throat> यहाँ से दशमलव हटाएंगे तो दो जीरो नीचे बढ़ जाएंगे, ये जीरो से ये जीरो चला जाएगा, ठीक। अब हम इसको किससे डिवाइड कर सकते हैं, चलिए भाई देखिए किससे डिवाइड कर सकते हैं इसको। चलिए अभी और डिवाइड मत कीजिए, मैं आपको एक एक और सबसे आसान तरीका बताता हूँ। देखिए इसको और कैसे सॉल्व किया जा सकता है, ठीक। देखिए इधर कितना लिखा था, ये इधर कितना लिखा है आर स्क्वायर, इसको हम ओपन कर देंगे तो क्या हो जाएगा, आर स्क्वायर अपॉन में एक दो तीन चार बराबर एक सौ बहत्तर आठ बटे में एक एक दो तीन चार, ये चार जीरो से ये चार जीरो चले गए, फिर बारह एक कम बारह बचा पाँच, बारह चौक अड़तालीस बचेगा चार, बारह चौक अड़तालीस, तो हमको कितना मिल जाएगा एक्स स्क्वायर यानी कि आर स्क्वायर बराबर एक सौ चवालीस मिल गया, ठीक। तो आर स्क्वायर बराबर एक सौ चवालीस मिल गया, तो आर बराबर कितना हो जाएगा, अंडर रूट के अंदर एक सौ चवालीस बराबर क्या आ जाएगा बारह, यानी कि आर बराबर बारह परसेंट आ गई। ये दीजिए भाई बारह परसेंट आ गई, ठीक। फिर चलिए उनसठ नंबर भी सेम उसी तरीके से क्वेश्चन है। क्या लिखा हुआ है, बारह हज़ार की राशि एक वर्ष के लिए पंद्रह परसेंट वार्षिक ब्याज की दर से उधार दी जाती है, जिस पर वार्षिक ब्याज ब्याज वार्षिक रूप से चक्रवृद्धि किया जाता है, ठीक है। यदि ब्याज अर्धवार्षिक रूप से चक्रवृद्धि किया जाए तो एक वर्ष की अवधि के अंत में उसी प्रारंभिक राशि पर कितना अधिक ब्याज मिलेगा, ठीक है दोस्तों। <clears throat> देखो इसको निकालने के तो कई तरीके हैं, ठीक है। नॉर्मली जैसे आप ये पता ही है कि उसका चक्रवृद्धि ब्याज का फार्मूला क्या होता है कि पंद्रह बारह हज़ार ठीक, फिर गुणे कितना हो जाएगा, एक वर्ष के लिए है तो वन ब्रैकेट के अंदर वन प्लस आर अपॉन की पावर हंड्रेड की पावर वन होता है ऐसे करके, तो यहाँ पे कितना आ जाएगा, ये बारह हज़ार आ जाएगा। ठीक, यहाँ से अगर हम इसको आर, आर कितना था पंद्रह, तो वन प्लस पंद्रह अपॉन में हंड्रेड, ठीक, पाँच तिया पंद्रह, पाँच दूनी दस, ये बीस इक्कम बीस, बीस और एक तीन, तो बारह हज़ार गुणे तेईस बटे में बीस, तो ये जीरो से जीरो चला जाएगा, दो छंग बारह जीरो जीरो, तो कितना आ जाएगा तेईस छंगा छः तीन अठारह के आठ, हासिल लगा एक, छः दूनी बारह और एक तेरह। ठीक, ब्याज कितना मिलेगा हमको, मूलधन को घटा देंगे उसमें से, तो जीरो जीरो आठ और एक, तो हमको यहाँ से ब्याज कितना मिल गया अठारह सौ। <clears throat> ठीक है, कितना मिल गया ये यहाँ पे लिख लेते हैं हम लोग अठारह सौ। ठीक, अब निकालते हैं उसने क्या कहा अर्धवार्षिक, तो पहले तो अर्धवार्षिक करना है, तो ये वार्षिक था, इसको अर्धवार्षिक बनाइए, कितना हो जाएगा साढ़े सात परसेंट। ठीक, साढ़े सात परसेंट। अब अब जब एक साल में अर्धवार्षिक कितने होते हैं दो, तो दो बन गए आपके सामने। हमारे पास अमाउंट कितना है बारह हज़ार, ये दो साल का निकलेगा, तो यानी कि साढ़े सात बटे में सौ, तो दशमलव यहाँ पे जीरो, तो जीरो, पच्चीस तिया पचहत्तर, पच्चीस चक्कू सौ, चालीस बटे तीन, तो इससे इसको डिवाइड कीजिए, चार तिया बारह, यानी कि ये तीन सौ आ जाएगा, तीस तिया नौ सौ, यहाँ भी नौ सौ, और फिर इसको जो है पचहत्तर बटे यानी कि पच्चीस या पचहत्तर, चार जीरो से चार एक कम चार दूना आठ बचा एक, चार दूना आठ, चार पंचे बीस, तो बाईस दशमलव पाँच आ जाएगा। तो यहाँ पे बाईस दशमलव पाँच आ जाएगा। कितना आ जाएगा दोस्तों, बाईस दशमलव पाँच आ जाएगा। रुकिए एक सेकंड में कैलकुलेट कर लूँ, मुझे कुछ कन्फ्यूजन लग रही है यहाँ पे। नौ सौ गुणे में सात दशमलव पाँच बटे में सौ, ठीक, पचहत्तर नौ पचास पैंतालीस का पाँच हासिल लगा चार, नौ सौ तिरसठ चार सड़सठ, इतना आ जाएगा। ठीक, वही मैं सोच रहा था कुछ गड़बड़ आएगा। और नौ नौ अठारह सौ, ये आपस में जुड़ जाते हैं, तो अठारह सौ, और यहाँ पे कितना आ जाएगा सड़सठ दशमलव चार, यानी कि अठारह, तो यानी कि इतना ही ज़्यादा आ रहा है आपके सामने, कितना सड़सठ दशमलव चार, चार की जगह पे पाँच आना चाहिए था, बस इतना हुआ है, कहीं पे कुछ मिस्टेक हुई है, बाकी सब कुछ सही आ रहा है आपका। ठीक है, पहले हमारे पास अठारह सौ था, और जब अर्धवार्षिक काउंट करते हैं तो अठारह कितना अठारह सौ सड़सठ दशमलव पाँच आ जाता है। तो आपके पास एक्स्ट्रा कितना आया था, तो एक्स्ट्रा आया था हमारे पास सड़सठ दशमलव पाँच, तो यहाँ पे आपका आंसर क्या हो जाएगा सड़सठ दशमलव पाँच। चलिए, विशाल का एक बैग, विशाल एक बैग को चालीस परसेंट के लाभ पर बेचता है, यदि उसे आठ सौ अस्सी का लाभ होता है तो बैग का क्रय मूल्य ज्ञात कीजिए। देखो चालीस परसेंट का लाभ है और ये चालीस परसेंट का लाभ जो है रुपए में दे रखा है, ये परसेंटेज में, तो कुछ नहीं करना है, इसको आपको बटे में कर देना है और गुणे में सौ कर देना है। तो ये कट जाएगा, चार दूना आठ, चार दूना आठ, कितना आ जाएगा बाईस सौ रुपये।
सीधे सीधे आपको आंसर मिल गया, बिल्कुल भाई मिल गया। ठीक, देखिए कुछ भी गलत नहीं है, बहुत सीधे सिंपल तरीके से सवाल था। चलिए फिर यहाँ पे लिखा है कि निम्नलिखित एक पाई चार्ट दिए दिए गए वर्ष के दौरान निम्नलिखित वर्षों बसों में कुल संख्या के संबंध में जब सात रंग साथ किए एक साथ लिए जाते हैं, उस वर्ष में सात विभिन्न रंगों में निर्मित विद्युतों विद्युत बसों की संख्या के हिसाब हिस्सों को केंद्रीय कोण में त्रिज्यखंड का दर्शाया गया। अच्छा, ये केंद्रीय कोण में दिखाए गए हैं, तो क्वेश्चन क्या कह रहा है ये देखते हैं। सी फोर, सी फोर कौन सा है ये, ठीक है, कितना है अड़तालीस। सी सिक्स के बसों, तो सी सिक्स कौन सा है ये, कितना है अठारह। ठीक, बसों के प्रति शेयरों में कितना अंतर है, ठीक है, अंतर आपको निकालना है। देखिए अगर आपको अंतर निकालना है तो आप कुछ ना कीजिए। देखो अगर आपको यहाँ पे रुपए दे रखा होता, <clears throat> क्या दे रखा होता, रुपए दे रखे होते तो हम लोग उसके हिसाब से निकालते हैं। बट दोस्त यहाँ पे रुपए तो दे नहीं रखे हैं, तो फिर हम लोग क्या करेंगे, अब इनको माइनस कर दीजिए। कितना कर देंगे, कितना बचेगा तीस। ये तीस जो अंश का कोण है, उसने पूछा है कि अपना उत्तर दो दशमलव तक देना है, कितना शेयर करते हैं, तीन खंड को दर्शाता है, तो इसको तीन सौ साठ से डिवाइड कर दीजिए और परसेंटेज में निकालना है तो गुणे सौ कर दीजिए। ये जीरो जीरो चार तीन इक्कम तीन चक्कू तीन इक्कम तीन दूनी छः, तो बारह आ जाएगा। तो चार तिया बारह, चार से पच्चीस बार चला जाएगा और पच्चीस से इसको डिवाइड कर देंगे तो कितना आ जाएगा, तीन अठे चौबीस। आठ वाला आपका जो आंसर दे रखा है वही सही हो जाएगा, कुछ करने की ज़रूरत नहीं, पूरा डिवाइड ही मत कीजिए, सीधे डिवाइड कर दीजिए, आ जाएगा आपका आंसर। ठीक, चलिए आगे बढ़िए। लिखा हुआ है दो वस्तुओं का विक्रय मूल्य समान है। ठीक है, यदि पहली वस्तु को बीस परसेंट के लाभ पर, ठीक, ले, ये लीजिए भाई दोस्तों, दोनों का विक्रय मूल्य हमने मान लिया ये समान है। ये क्या है, ये विक्रय मूल्य है। ठीक, याद रखिएगा ये विक्रय मूल्य है। ठीक, उसने क्या कहा, यदि पहली वस्तु को बीस परसेंट के लाभ पे, तो यानी कि ये जो सौ है इसमें लाभ शामिल है, ठीक, और दूसरी को बीस परसेंट की हानि पे, और इसमें बीस परसेंट की हानि होती है, तो कुल प्रतिशत लाभ कितना होगा। ठीक है, तो अब कुल प्रतिशत लाभ निकालना है तो दोस्तों देखिए उसके लिए आपको कुछ नहीं करना है। ठीक, ये तो मैं आपको लॉन्ग मेथड बता रहा हूँ, आपको आपको एक इसकी शॉर्ट ट्रिक भी बताऊंगा। देखो यहाँ से ये जी बराबर नहीं लगेगा क्योंकि दोनों अलग अलग पैटर्न पे हो जाएंगे, तो यहाँ से इसका क्रय मूल्य निकल आएगा। तो बीस पंचे बीस छंगा, तो छः से पाँच सौ को डिवाइड करेंगे तो कितना आ जाएगा, छः अठे अड़तालीस, बचेगा दो, छः तीन अठारह, अब यानी कि तिरासी पॉइंट तीन तीन आ जाएगा। ठीक, इसका हिस्सा कितना आ रहा है, यानी कि इसका क्रय मूल्य कितना था, तिरासी पॉइंट तीन तीन, ठीक, इधर से कितना आ जाएगा, बीस चक्कू अस्सी, बीस पंचे सौ, चार से पच्चीस बार कितना आ जाएगा, एक सौ पच्चीस। ठीक, एक सौ पच्चीस में तिरासी पॉइंट तीन तीन जोड़ दीजिए, तीन तीन पाँच तीन आठ और आठ दो दस का सिफर हासिल लगा एक, दो सौ आठ रुपये तैंतीस पैसे। ठीक, यानी कि इसका लाभ होना चाहिए था परसेंटेज में, तो हानि प्रतिशत, तो देखो दो सौ रुपये उसको दो सौ आठ रुपये की चीज़ थी, बेची कितने में थी दो सौ, तो यानी कि उसको लगभग कितने परसेंट का हानि हुआ है, ये आठ दशमलव तैंतीस रुपये का उसको हानि हुई है, कितने पे, ये दो सौ पे गुणे सौ। ठीक, दशमलव जीरो जीरो कट जाएगा तो दो चक्कू आठ, अप्रॉक्सीमेट आपका चार आ गया, चार आंसर हो जाएगा। देखिए अब इसका मैं एक शॉर्ट ट्रिक बताता हूँ आपको। दोनों के पास उसने क्या बोला था कि बीस परसेंट का लाभ होता है, बीस परसेंट की हानि, तो बीस बटे में सौ, नहीं यहाँ पे पूरा टोटल स्क्वायर नहीं बनता है, ये बीस का स्क्वायर बटे में सौ। ठीक, क्यों? क्योंकि बीस परसेंट का उसको लाभ है और बीस परसेंट की हानि है और उसका जो विक्रय मूल्य है वो बराबर है, ये इसलिए किया। तो कितना हो जाता है चार सौ बटे में सौ, जीरो जीरो कट जाएगा तो उसको चार परसेंट की हानि हो जाएगी पूरी पूरी, तो ये चार परसेंट की उसको हानि हो जाएगी। ठीक है, <clears throat> चलिए आगे बढ़ते हैं। फिर यहाँ पे क्या दे रखा है, यहाँ पे लिखा नीचे दिया गया एक चार्ट, चार्ट किसी देश में लगातार पाँच वर्षों के निर्यात रुपए में और आयात रुपए में दर्शाता है। ठीक है, अच्छा <clears throat> ये वाला जो हल्का वाला वो है आयात निर्यात है और वो आयात है, <clears throat> import और एक्सपोर्ट। <clears throat> ठीक, सभी पाँच वर्षों के कुल निर्यात आंकड़ों और सभी पाँच वर्षों के कुल आयात आंकड़ों का धनात्मक अंतर कितना होगा? तो देखो हमको सबको जोड़ना है और घटा देना है। ठीक, <clears throat> पहले चार सौ साठ, दूसरा कितना है तीन सौ चालीस, फिर कितना है पाँच सौ दस, फिर कितना है छः सौ तीस, फिर कितना है सात सौ अस्सी। ठीक, ये जीरो, छः चार दस छः सोलह, नहीं छः चार दस और ग्यारह ग्यारह <clears throat> और तीन चौदह, चौदह आठ बाईस का दो हासिल लगा दो, चार तीन सात पाँच बारह, बारह छः अठारह, अठारह सात पच्चीस, पच्चीस और दो सत्ताईस, ये यहाँ पे तो इतना आ गया आपको। ठीक, अब दूसरे वाले का देखिए कितना है पाँच सौ अस्सी, फिर कितना है छः सौ सत्तर, फिर कितना है छः सौ तीस, ठीक, फिर कितना है सात सौ दस, फिर कितना है सात सौ नब्बे। ठीक, तो देखो न ये जीरो हो जाएगा, नौ और एक दस, सात तीन दस, दस दस बीस, बीस आठ अट्ठाईस के आठ हासिल लगा दो, तो छः छः बारह पाँच सत्रह <clears throat> और सात दूनी चौदह, सात तीन इक्कीस, सात चौक अट्ठाईस, अट्ठाईस और तीन इकतीस, इकतीस और दो तैंतीस। ठीक, इसमें से सत्ताईस सौ बीस को आप घटा दीजिए, जीरो आठ में से दो गया छः, तेरह में से सात गया चार, यानी कि छियालीस वाली जो वैल्यू है, हैं छियालीस वाली कोई तो वैल्यू ही नहीं आ रही यार इसमें तो। इसका मतलब हम लोगों ने कुछ जोड़ा जो है वो गलत जोड़ दिया है। <clears throat> अभी एक बार फिर से देखते हैं क्या क्या लिखा है हम लोगों ने। पाँच सौ अस्सी, छः सौ सत्तर, पाँच सौ अस्सी, छः सौ सत्तर, छः सौ तीस, सात सौ दस और सात सौ नब्बे। तो जीरो नौ और एक दस, दस तीन तेरह, तेरह सात बीस, बीस आठ अट्ठाईस के आठ हासिल लगा दो। ठीक, फिर सात सात चौदह, चौदह छः बीस, बीस छः छब्बीस, छब्बीस और पाँच इकतीस, इकतीस और दो तैंतीस, तैंतीस सौ अस्सी। ठीक है, ये यहाँ पे तो सही आ रहा है। अगले वाले का देखते हैं, चार सौ साठ, तीन सौ चालीस, पाँच सौ दस, छः सौ तीस और सात सौ अस्सी। ये कितना आ रहा है? ये सत्ताईस सौ बीस आ रहा है। अच्छा, अरे यार तेरह में से सात गया छः बचेगा ना कि चार बचेगा। यहाँ पे देखिए ये डबल सिक्स वाला जो आंसर आएगा वो आपका सही हो जाएगा। चौथा, बाकी उसने क्या कहा था ये आप देख रहे हैं यहाँ पे कि तीन जीरो जुड़ जाएंगे, तो आप भी तीन जीरो जोड़ दीजिए। इसमें कितना लिखा था सिक्स, ये देखिए कितना लिखा है सिक्स सिक्स, इसमें तीन जीरो और जोड़ दीजिए तो आपका आंसर भी वही बन गया जो हम लोगों का आ रहा है इसमें। ठीक है, चलिए आठ नंबर पे चलते हैं। <clears throat> क्या लिखा हुआ है कि इशिता एक अखबार में एन में एक अखबार को एन मिनट तक पढ़ सकती है, वह सात मिनट में अखबार का कितना भाग पढ़ेगी। देखो टोटल जो है, तो टोटल जो है कितनी देर में पढ़ती है <clears throat> एन मिनट में, तो टोटल वाला नीचे और सात मिनट में कितनी देर पढ़ेगी उसका ये पार्ट आ जाएगा, तो यानी कि सात बटे एन उसका आंसर हो जाएगा। सोचिए ये क्वेश्चन आपको एमटीएस में देखने को मिला है, इतना सरल। एक घनाभ की लंबाई चौड़ाई और ऊंचाई इतना दे रखा है, घनाभ का आयतन कुछ ना करिए, घनाभ का आयतन होता है L into B into H. ठीक, क्या होता है L into B into H, तो चार दूना आठ, आठ एक कम आठ कर दीजिए और तीन जीरो और बढ़ा दीजिए, एक दो तीन, ये लीजिए तीन जीरो से आपका आंसर आ गया। <clears throat> ठीक, फिर तो चलिए आगे बढ़ते हैं। <clears throat> लिखा हुआ 900 कर्मचारियों वाले एक कार्यालय में किसी विशेष दिन 10% महिला कर्मचारियों को छोड़कर सभी कर्मचारी मौजूद थे। अगले दिन 8% पुरुष कर्मचारियों को छोड़कर सभी कर्मचारी मौजूद थे। इन दोनों दिन में से प्रत्येक के उपस्थित कर्मचारियों की संख्या समान थी। इन कार्यालयों में पुरुष कर्मचारियों की कुल संख्या ज्ञात कीजिए। देखिए ये क्वेश्चन तो बहुत अच्छा है, ठीक है। कैसे अच्छा है <clears throat> इसको आपको देखना पड़ेगा कैसे लगाना है। <clears throat> चलिए भाई देखते हैं। उसने क्या कहा कि 900 टोटल कर्मचारी हैं, किसी दिन विशेष महिला कर्मचारी, ठीक है, तो महिलाएं कितनी हो जाएंगी, महिलाएं हमने मान लिया एक्स और पुरुष कितने हैं हमारे पास वाई। उसने क्या कहा, महिलाएं 10 दिन जो है एब्सेंट रहती हैं, ठीक है, और पुरुष 8% एब्सेंट रहते हैं, तो छोड़कर सभी पुरुष कर्मचारी मौजूद थे। प्रत्येक उपस्थित कर्मचारियों की संख्या समान थी। इन दोनों दिनों में से प्रत्येक में उपस्थित कर्मचारियों की संख्या, ठीक, <clears throat> तो उपस्थित कर्मचारियों की संख्या कितनी थी, देखिए अगर 10% एब्सेंट हैं तो उपस्थित कितने हुए होंगे महिलाएं, तो महिलाएं कितनी हैं एक्स, एक्स का 90% आई होंगी वहाँ पे, ठीक। और फिर उसने क्या कहा कि 8% पुरुष, तो बाई का जो है कितने 92% उपस्थित रहे होंगे, यही तो वो कहना चाह रहा है, ठीक है। तो देखिए अब इसका आप इधर एक्स को एक्स के बटे में बाई को कर लीजिए, वहाँ पे 92 के बटे में आप 90 को कर लीजिए, ठीक। तो यहाँ पे दो चक्कू आठ, दो अट्ठे दो छंग बारह, यानी कि छियालीस दूना बयानवे और दो पैंतालीस, तो छियालीस बटे पैंतालीस हमको मिल रहा है, ठीक है। नहीं, यहाँ पे देखिए एक चीज़ ही मैं गलत कर रहा हूँ, गलत नहीं कर रहा हूँ, बट ये है इससे लंबा हो जाएगा। मैं आपको दूसरा एक चीज़ मेथड बताता हूँ। देखिए जब जो महिलाएं हैं वो 10% गायब रहती हैं और जो पुरुष हैं वो 8% गायब रहते हैं, तो ये बराबर हो जाते हैं। तो यहाँ पे x बटे बाई बराबर आपको क्या मिल जाएगा, ये आठ बटे दस मिल जाएगा। तो दो चक्कू आठ, दो पंचे दस, तो यहाँ पे x बटे बाई बराबर आपको कितना मिल गया, चार बटे पाँच मिल गया, ठीक। अब जब x और जो बाई की वैल्यू है वो हमको 4 और 5 मिल गई है, तो टोटल हमारे पास कितने थे, टोटल भाई कितने थे, 900। तो जो पुरुष और महिलाएं होंगे इनको अगर हम जोड़ दें तो जो है हमारे टोटल कर्मचारी बन जाएंगे। तो यानी कि x प्लस वाई बराबर हमारे पास 900 दे रखा है हमको। तो x कितना आया है 4 और y कितना आया है 5, तो यानी कि ये 900, तो यानी कि ये 4 और 5 9 बराबर अगर हमको 900 मिलता है, ठीक है, तो यानी कि एक यूनिट की वैल्यू हमको कितनी मिल जाएगी, तो एक यूनिट की वैल्यू हमको मिल जाएगी 100 के बराबर, ठीक है। अब अगर उसने हमसे पूछा क्या था, इन कार्यालय में पुरुष कर्मचारियों की कुल संख्या, तो पुरुष कितने थे, पुरुष थे हमारे पास वाई वाले, तो यानी कि 5 पुरुष थे। तो एक यूनिट बराबर अगर 5 है तो 5 यूनिट बराबर कितना हो जाएगा, 500 हो जाएगा। तो ये लीजिए भाई आपका 500 आंसर आ गया। कुछ इसमें सवाल में था, कुछ नहीं था, बस समझना था कि हमको किसको साथ में किसको रखना है।
ठीक, देखिए कई बार क्या होता है कि हम लोग कुछ और फील्ड में चले जाते हैं। अगर आप दूसरी तरफ जाते जैसे हम जा रहे थे अभी, तो अगर वैसे जाते तो आपका सवाल फंस जाता, फिर दिक्कत हो जाती। अब इसने यहाँ पे कहा है कि इसमें x का धनात्मक मान, तो ये ऐसे लिखा हुआ है, तो ये क्या लिखा हुआ है यहाँ पे लिखा हुआ है, एक सेकेंड, ये लिखा हुआ है सोलह बटे में x is equal to x बटे में वन नाइन सिक्स, ठीक है। तो अब इसका इससे गुणा, इसका इससे गुणा, क्रॉस मल्टीप्लिकेशन कर देंगे तो ये हो जाएगा सोलह गुणे एक नौ छः बराबर में x का स्क्वायर। तो यानी कि x बराबर कितना हो जाएगा, अंडर रूट के अंदर चौदह सॉरी सोलह गुणे एक सौ छियानवे। तो देखो x बराबर सोलह किसका स्क्वायर होता है, चार का, और एक सौ छियानवे किसका होता है, सोलह, नहीं सोलह का कहाँ से होता है यार, सोलह तो दो सौ छप्पन होता है, चौदह का होता है, कितने का होता है, चौदह, ठीक। तो x की वैल्यू कितनी मिल जाएगी, चौदह चक्कू छप्पन। तो देखिए ये आपके हमने चौदह चक्कू छप्पन, ये आपको आंसर मिल गया, ठीक। चलिए भाई, फिर यदि p बराबर इतना दे रखा है तो p का मान ज्ञात करना है। तो देखो ये कितना लिखा है, ये लिखा है दोस्तों पाँच बटे छः, ऑफ का मतलब होता है गुणा चौवन, माइनस का चालीस बटे में दस, माइनस का इकतालीस और माइनस का बाईस, ये हमको दे रखा है, इससे सॉल्व करना है। तो सबसे पहले आपको भी पता है कि क्या करना होता है, ये छः नेम चौवन, तो नौ पचे पैंतालीस, माइनस दस एक कम दस चक्कू चालीस, तो ये माइनस का चार <clears throat> माइनस का इकतालीस माइनस का बाईस। देखिए ये इकतालीस और चार मिलके क्या बना देंगे, पैंतालीस, तो पैंतालीस माइनस का पैंतालीस माइनस का बाईस, तो पैंतालीस से पैंतालीस कट जाएगा, माइनस का बाईस आपका आंसर आ जाएगा। ये लीजिए भाई माइनस का बाईस आपका आंसर आ गया, ठीक है। कुछ कठिन? बिल्कुल भाई नहीं कठिन। दोस्तों देखिए कुछ आपको कठिन नहीं लगेगा, आप बस साथ रहिए, सब कुछ आपको आसानी से होगा, सरल भी लगेगा। चलिए, अच्छे के पास तीस वस्तुएं हैं जिनमें से प्रत्येक का क्रय मूल्य समान है, ठीक है। मान लिया एक रुपए की वस्तु होगी, तीस वस्तुएं हैं तो तीस रुपए की हो जाएंगी, हो गई भाई। <clears throat> प्रत्येक वस्तु का मूल्य उसके क्रय मूल्य से तीस परसेंट अधिक अंकित किया है। अच्छा, उसने प्रत्येक वस्तु का मूल्य उसके क्रय मूल्य से तीस परसेंट अधिक अंकित किया है, तो भाई अब तो हमको कुछ और करना पड़ेगा। तो एक वस्तु की कीमत दस रुपये होगी तो तीस वस्तुओं की कीमत तीन सौ रुपये हो जाएगी। तो अब एक वस्तु पे उसने तीस दस रुपये की चीज़ पे तेरह रुपये अंकित कर दिया है, ठीक है। पंद्रह वस्तुओं को उसने बीस परसेंट की छूट पे, अरे वाह भाई देखिए क्वेश्चन तो ये बहुत दूर तक लेके जा रहा है, ठीक है। इसको हम लोग ऐसे नहीं लगाएंगे। देखो एक वस्तु मान लिया जो होगी वो सौ रुपये की होगी। फिर उसने क्या कहा कि वो तीस परसेंट अधिक अंकित करता है, ठीक। तो जब अगर तीस परसेंट अधिक अंकित कर देगा तो वस्तु की कीमत कितनी हो जाएगी, एक सौ तीस रुपये। फिर उसने क्या कहा कि पंद्रह वस्तुएं हैं वो बीस परसेंट की छूट पे, तो जो पंद्रह वस्तुओं का मूल्य है वो कितना हो जाएगा, ठीक। तो यानी कि अगर इस पे से हम बीस परसेंट की छूट देंगे तो तेरह दूनी छब्बीस, ठीक है। एक सौ तीस का बीस परसेंट अगर हम लोग निकाल देंगे, अस्सी तेरह अट्ठे एक सौ चार, यानी कि एक सौ चार रुपये बचेगा। तो ये पंद्रह वस्तुओं का क्रय मतलब मूल्य निकालना है तो कितना आ जाएगा, पंद्रह चक्कू साठ और पंद्रह एक कम पंद्रह, तो पंद्रह सौ साठ रुपये आ जाएगा, ठीक। <clears throat> और शेष पंद्रह वस्तुओं को दस परसेंट की छूट पर, तो जो अगली पंद्रह वस्तुओं का मूल्य है वो कितना हो जाएगा, तो उसने कहा दस परसेंट तो तेरह निकल गया, एक सौ सत्रह बचा, एक सौ सत्रह गुणे पंद्रह, ठीक, क्या हो जाएगा <clears throat> एक सौ सत्रह गुणे पंद्रह, पंद्रह छक्का नब्बे, पंद्रह सत्ते एक सौ पाँच, दस हासिल, पंद्रह इक्कम पंद्रह, दस पच्चीस पाँच हासिल लगा दो, पंद्रह इक्कम पंद्रह दो सत्रह। तो यानी कि एक वस्तु का विक्रय मूल्य ये आया है और एक का ये आया है पंद्रह पंद्रह का। तो कुछ नहीं, अब दोनों को जोड़ लीजिए, कितना हो जाएगा, पंद्रह सौ साठ और सत्रह सौ पचपन। ये लीजिए पाँच छः पाँच ग्यारह के एक हासिल लगा एक, सात पाँच बारह और एक तेरह तीन हासिल लगा एक, तैंतीस सौ पंद्रह आ गया, ठीक। कितना आ गया, तैंतीस सौ पंद्रह। और उसने क्या कहा था, सबसे पहले क्या कहा था कि अच्छे के पास तीस वस्तुएं हैं, उसके पास तीस वस्तुएं थी, एक वस्तु की कीमत कितने की थी, सौ रुपये की हमने मानी थी, कितने की हो जाएगी ये, तीन हज़ार रुपये की हो जाएगी। तीन हज़ार रुपये की वस्तु अब उसने कितने की बेच दी है, तैंतीस सौ पंद्रह रुपये में। प्रत्येक वस्तु का मूल्य ज्ञात कीजिए, ठीक है। क्या है, उसने क्या कहा है कि प्रत्येक वस्तु का मूल्य ज्ञात करना है। अच्छा, जिससे कुल लाभ उसको छः सौ तीस हुआ है, क्या हुआ है, जिससे से कुल लाभ उसे छः सौ तीस रुपये हुआ है, लेकिन हमारे पास अभी कितना आ रहा है, ये घटाइए यहाँ से, देखिए पाँच बचेगा, एक में से जीरो जाएगा एक, तीन में से तीन जाएगा तीन, लेकिन हमको कितना देखा जाए, अगर हमने जो वैल्यू मानी थी उससे हमको रुपये तीन सौ पंद्रह रुपये का लाभ हो रहा, लेकिन उसके पास उसको कितनी कितना लाभ हो रहा था, छः सौ तीस रुपये, यानी कि इसका पूरा टू टाइम्स पे बैठा है, तो मल्टीप्लाई अगर टू से कर देंगे तो हमको छः सौ तीस मिल जाएगा, मिल जाएगा दोस्तों। तो वस्तु का क्रय मूल्य कितना हो जाएगा, तो वस्तु उसने शुरुआत में कितने की खरीदी होगी, तो <clears throat> भाई कितने की खरीदी होगी, चलिए ये भी मैं आपको बता देता हूँ। देखो, जब एक उसके पास लाभ है छः सौ तीस रुपये का, हमको मिल रहा है तीन सौ पंद्रह रुपये का, तो उसने पूछा वस्तु का विक्रय मतलब वस्तु की कीमत कितनी होगी, तो सौ रुपये हमने मानी थी, तीन सौ पंद्रह एक कम तीन सौ पंद्रह दूनी, तो दो गुने पे थी, पहले हमने सौ रुपये मान रखी थी, अब कितने की हो जाएगी वो दो सौ रुपये की वस्तु हो जाएगी, बात खत्म, सीधे सीधे, ठीक है। चलिए <clears throat> देखिए दोस्तों ये एसएससी है, आपको थोड़ा सा फास्ट करना पड़ेगा। चलिए, यदि एक हज़ार को दो तीन पाँच के अनुपात में विभाजित किया जाता है सबसे छोटे भाग का मान, तो देखो क्या हो जाएगा, पहले तो आप इन तीनों के अनुपात जो हैं इनको जोड़ लीजिए, कितना हो जाएगा दो प्लस तीन प्लस पाँच, ये एक्स के साथ में है सभी, ये बराबर किसके हैं एक हज़ार के। अरे यार ये क्या गंदा संदा लिख रहा, two x plus three x plus five x is equal to एक हज़ार, तीन दो पाँच पाँच दस एक्स बराबर आपको ये वन थाउजेंड मिल गया। तो एक्स की वैल्यू कितनी आ जाएगी, सौ आ जाएगी। ठीक, तो उसने कहा था सबसे छोटे भाग का मान, तो सबसे छोटे भाग का मान कितना हो जाएगा, ये टू एक्स था, तो टू एक्स तो बराबर कितना हो जाएगा, टू इंटू सौ बराबर कितना आ जाएगा, दो सौ, तो यानी कि दो सौ रुपये आ जाएगा। देखिए यहाँ पे सौ रुपये भी दे रखा है, बहुत से लोग जल्दबाजी में डायरेक्ट सौ लगाएंगे। चलिए यहाँ पे देखिए सिर्फ कॉन्सेप्चुअल बेस सवाल है, क्या लिखा हुआ है कि एक शंकु का आयतन इतना दे रखा है, शंकु की ऊंचाई इतनी दे रखी है, शंकु के आधार का क्षेत्रफल चाहिए उसे। तो देखो जब अगर शंकु का आयतन आपको पता है कि क्या होता है, <clears throat> शंकु का आयतन, पहले तो शंकु का आयतन लिख लेते हैं क्या होता है। एक सेकंड रुकिए दोस्तों। चलिए शंकु का जो आयतन होता है वो कित, शंकु का आयतन क्या हो जाता है, एक बटे तीन पाई आर स्क्वायर एच होता है, एक बटे तीन पाई आर स्क्वायर एच। ठीक, आयतन हमको पता है कितना दे रखा है, two seven seven two zero, two seven seven two zero equal to क्या हो जाएगा, वन बाई थ्री। पाई की भी वैल्यू अगर रख लेते हैं तो कोई फ़र्क पड़ेगा नहीं पड़ेगा, आराम से रखी जा सकती है। Twenty two upon seven into R की वैल्यू हमें पता है, ऊंचाई पता है, तो आर की तो स्क्वायर पता है, गुणे ऊंचाई कितनी है बीस। ठीक, जीरो से ये जीरो को काट दीजिए, दो से इसको काट दीजिए, दो इक्कम दो तिया, फिर बचा एक, दो अट्ठे सोलह, दो चक्कू बारह, इतना आ गया। ठीक, <clears throat> अब देखिए अगर इसको हम ग्यारह से भी काट दें तो ग्यारह इक्कम ग्यारह, बचेगा दो, ग्यारह दूनी बाईस, ये तो कटेगा ही नहीं यार। चलिए अभी देखते हैं, पहले यहाँ से इसको हटाइए। हम्म, तो यानी कि ये तो कट गया। अब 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 क्या देखना था, हम्म, आर स्क्वायर बराबर क्या बचेगा, ये नीचे वाला सब ऊपर पहुंच जाएगा, कितना तेरह सौ चौरासी गुणे तीन गुणे सात बटे में ये कितना आ जाएगा बाईस। ठीक है, अब अगर इसको काटें तो ग्यारह दूनी बाईस और ग्यारह इक्कम ग्यारह ग्यारह तो दो बचेगा, ग्यारह दूनी बाईस ग्यारह छः बचेगा। कुछ गलती हो रही है यार यहाँ पे, ये समझ में नहीं आ पा रहा कहाँ पे गलती हो रही है। चलिए इसको फिर से लिख लेते हैं। कितना था, सत्ताईस सात सौ बीस बराबर कितना था, एक बटे तीन गुणे बाईस बटे सात गुणे आर स्क्वायर गुणे बीस। अब आर स्क्वायर को एक तरफ रखते हैं, आर स्क्वायर बराबर सत्ताईस सौ बीस गुणे में तीन गुणे में सात बटे में बाईस गुणे में ये बीस। जीरो से जीरो चला जाएगा, दो एक कम दो, दो तीन छः बचेगा एक, दो अट्ठे सोलह बचा एक, दो छंग बारह, ये मिला था। हाँ ठीक है, तो ग्यारह दूनी बाईस कट जाएगा तो ग्यारह एक कम ग्यारह आ जाएगा, दो बचेगा, ग्यारह दूनी बाईस, छः बचेगा, ग्यारह छंगा छाछठ, इतना आ जाएगा, दो छंग बारह, दो एक कम दो, इतना आया इकसठ सात तीन इक्कीस। इसका इसका मल्टीप्लाई कर दीजिए, एक छः दो एक कम छः दूनी बारह, तो कितना मिल जाएगा, एक छः दो आठ और बारह सौ इक्यासी। <clears throat> कितना मिल गया, बारह सौ। नहीं कुछ तो फिर से गलत हो रहा है यार, कुछ क्या गलती कर रहे हैं। दो सात सात दो जीरो, जीरो से जीरो चला गया था, दो एक कम दो, दो तीन छः, ठीक है, दो अट्ठे सोलह, दो छंग बारह, फिर बाईस था तो ग्यारह दूनी बाईस, ग्यारह इक्कम ग्यारह बचेगा दो, ग्यारह दूनी बाईस, ग्यारह छंगा छाछठ, फिर दो से काट देंगे, दो छंग बारह, दो तीन छः, तिरसठ आया था। अच्छा सात तीन इक्कीस, तो तिरसठ और इक्कीस का मल्टीप्लिकेशन कर देते हैं, तिरसठ और इक्कीस, तीन इक्कम छः, तीन दूनी छः, छः दूनी बारह, छः छः बारह, तेरह सौ, तेरह सौ इकतीस आया है। कितना आया है, तेरह सौ तेईस। ठीक, चलिए इसको सबको हटाइए। कितना मिला है, तेरह सौ तेईस मिल गया। क्या, आर स्क्वायर बराबर, ठीक है, <clears throat> आर स्क्वायर बराबर हमको तेरह सौ तेईस मिल गया। फिर उसने क्या कहा था, तो आधार का क्षेत्रफल, आधार का क्षेत्रफल क्या होता है, पाई आर स्क्वायर. शंकु कैसा होता है, शंकु ऐसा होता है जिसमें आधार उसका वृत्त के तरीके से होता है, ठीक है। तो वृत्त का क्षेत्रफल क्या होता है, पाई आर स्क्वायर, और जिसमें हमको आर स्क्वायर की वैल्यू दे रखी है, तो पाई की वैल्यू रखो बाईस बटे सात गुणे में तेरह सौ तेईस, सात इक्कम सात छः, सात पचे पैंतीस, सात चौवालीस, सात सत्त उनचास, सात अठे छप्पन, बचेगा छः, सात नेम तिरसठ, ठीक। और एक सौ नवासी का बाईस टाइम्स मल्टीप्लाई कर देंगे तो मिल जाएगा इकतालीस सौ, तो आधार का क्षेत्रफल इकतालीस सौ अट्ठावन मिल जाएगा। कितना मिल जाएगा? इकतालीस सौ अट्ठावन, बिल्कुल सही हो जाएगा ये वाला। देखिए थोड़ा सा लेंथी सवाल था, लेंथी नहीं था, बस थोड़ा सा घुमाने वाला था। यदि एक शहर की वर्तमान जनसंख्या बारह सौ, बारह हज़ार है और जनसंख्या में प्रतिवर्ष दस परसेंट की वृद्धि होती है तो तीन वर्ष बाद उसकी जनसंख्या कितनी हो जाएगी? ठीक है, चलिए तो देखिए ऐसे करिए इसको, बारह हज़ार गुणे में एक सौ दस बटे में सौ, फिर गुणे में एक सौ दस बटे में सौ, फिर गुणे में एक सौ दस बटे में सौ, ऐसे करके आप जब करके लेके आएंगे तो देखिए एक दो तीन, एक दो तीन, फिर एक दो तीन, तो एक दो तीन, ये कट जाएंगे। ठीक है, क्या हो जाएगा? कट जाएगा। ग्यारह का तीन बार मल्टीप्लिकेशन करते हैं, देखिए ये बारह आ जाएगा, और ग्यारह का तीन बार करते हैं तो तेरह सौ इकतीस होता है, होता है। अब इसका आप मल्टीप्लाई कर दीजिए बारह से, तो बारह इक्कम बारह, बारह तीन छत्तीस और एक सैंतीस, बारह तीन छत्तीस और तीन उनतालीस, तीन बारह इक्कम बारह तीन पंद्रह, यानी कि पंद्रह नौ सौ बहत्तर। ये लीजिए तीसरा आंसर आपके सामने आ गया दोस्तों। चलिए फिर लिखा है एक त्रिभुज का आधार सोलह सेंटीमीटर है, इसका क्षेत्रफल इतना है, आधार के संबंध में संगत ऊंचाई, त्रिभुज का क्षेत्रफल क्या होता है? एक बटे दो आधार गुणे ऊंचाई, यही तो होता है। क्षेत्रफल इसको दे रखा है एक सौ चवालीस बराबर एक बटे दो, आधार कितना दे रखा है सोलह गुणे ऊंचाई के लिए हाइट, सोलह नेमा एक सौ चवालीस, तो ये दो इधर चला जाएगा तो यानी कि एच बराबर अठारह आ जाएगा दोस्तों। ये लीजिए एच बराबर अठारह आ गया। <clears throat> फिर ये लिखा है बॉडमस लिखा हुआ है, बॉडमस को सॉल्व करते हैं पहले, तो इस ब्रैकेट को सॉल्व कर लीजिए। ठीक है, देखो <clears throat> ये क्या लिखा है, पाँच बटे पंद्रह लिखा है, गुणे में छः लिखा है, माइनस का चार गुणे तीन लिखा है। तो देखो पाँच इक्कम पाँच तीन पंद्रह, तीन इक्कम तीन दूनी छः, तो यानी कि दो माइनस चार तीन बारह, इसमें से दो घटा देंगे तो माइनस का दस बच जाएगा, यानी कि ब्रैकेट की जगह पे हम लोग कितना लिख सकते हैं, माइनस का दस। ठीक, तो इस पूरे ब्रैकेट की जगह पे हमें माइनस का दस लिखना है। ठीक, अब क्या बचेगा, देखो सात बटे चौदह गुणे में आठ, ठीक, और फिर प्लस, और ब्रैकेट की जगह पे अब ब्रैकेट में क्या था, माइनस का दस। ठीक, ये लिखना था। तो अब देखो सात इक्कम सात दूनी चौदह, दो इक्कम दो चक्कू आठ, ठीक। तो कितना बचा चार, और प्लस माइनस का मल्टीप्लिकेशन माइनस का दस, दस में से चार जाएगा कितना बचेगा माइनस का छः, ये आपका माइनस का छः आंसर आ जाएगा। चलिए फिर देखिए 480 मीटर लंबी एक ट्रेन एक खंभे को पार करने में 16 सेकंड का समय लेती है। <clears throat> 900 metre platform को पार करने में उसे कितना समय लगेगा? तो यहाँ से स्पीड निकाल लीजिए। 480 मीटर लंबी एक ट्रेन एक खंभे को पार करती है तो वो अपनी बराबर दूरी पार कर लेगी 16, ठीक है। <clears throat> तो सोलह तिया अड़तालीस, तीस सेकेंड, मतलब तीस मीटर पर सेकेंड के हिसाब से वो चल रही है, ठीक है। तो उसने क्या कहा था 900 मीटर, और अगर 900 मीटर प्लेटफॉर्म की लंबाई है, 480 मीटर उसकी ट्रेन की लंबाई है, तो दोनों को जोड़ देंगे तो नौ चार तेरह, तेरह सौ अस्सी मीटर की लंबाई वो 30 सेकंड में पार कर जाती है, मतलब 30 मीटर पर सेकंड की स्पीड से। तो कितना समय लग जाएगा? तो तीन चक्कू बारह, तीन छाक अठारह, ये लीजिए भाई छियालीस सेकंड उसको आंसर आ गया, ठीक। जिसको ये समझ में नहीं आया, चलिए एक बार फिर से मैं बता देता हूँ, लेकिन फिर भी अगर नहीं समझ में आया तो दोस्त अभी मेहनत कीजिए। फिर क्या था, 480 मीटर की ट्रेन 16 सेकंड में, जैसे ये खंबा लगा है और इसको अगर ट्रेन पार करेगी तो ट्रेन की लंबाई जितनी होगी वो उतनी ही तो दूरी चलेगी, तो कितना यहाँ से टाइम कितना आ जाएगा, ये लीजिए कितना आ जाएगा, सोलह तिया अड़तालीस, तीस मीटर पर सेकेंड, ठीक। फिर उसने क्या कहा था कि 480 मीटर की लंबी ट्रेन है और 900 मीटर का प्लेटफॉर्म है, तो वो 30 सेकंड में तीस, तीस मीटर पर सेकंड की स्पीड से चली जाती है। कितने सेकंड में पार कर दे, तो नौ चार तेरह, तेरह सौ अस्सी बटे में तीस बराबर में forty six metre, sorry second आ जाएगा, ठीक, 46 सेकंड आ जाएगा। ये देखिए आपका आंसर आ गया 46 सेकंड, ठीक है दोस्तों। चलिए देखिए यहाँ पे जो है हमारे पूरे 25 क्वेश्चन मैथ के आपके ये 2022 वाले पूरे सॉल्व कर दिए हैं, और हर एक चीज़ को आपको पूरा विस्तारित समझाने की भी कोशिश की है कि जहाँ पे शॉर्ट ट्रिक बताने की कोशिश थी, जहाँ पे आपको शॉर्ट ट्रिक बताई है। तो दोस्तों देखिए अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक कीजिए, वीडियो को शेयर कीजिए, और नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर जरूर क्लिक कर लीजिएगा, जिससे आपको सारी नोटिफिकेशंस मिलती रहें, ठीक है दोस्तों। चलिए तो आज की क्लास को यहीं पे समाप्त करते हैं, मिलते हैं अगली क्लास में, तब तक के लिए जय हिंद दोस्तों।